पिकेट जगत में कई बिकेट कीपर आएं जिनोंने अलग-अलग रिकोर्ड बनाएं लेकिन कोई भी इस सौथ अपरिकी दिगज का रिकोर्ड नहीं तोड़ पाया पोरु दिगज सौथ अपरिकी बिकेट कीपर बल्लेबाज मारक बाउचर के नाम एक खास रिकोर्ड है जिसे अभी तक कोई नहीं तोड़ पाया है बाउचर ने अपने इंटरनेशनल केरियर बतोर बिकेट कीपर सर्वधीक बल्लेबाजों को आउट करने का रिकोर्ड अपने नाम किया है मारक बाउचर ने अपने इंटरनेशनल केरियर में कूल 999 बल्लेबाजों को पावेलियर की राद दिखाई है इसमें उन्होंने कुल 952 केज लिये हैं और 46 अश्टंपिंग किये हैं बहुचर ने कुल 466 मेचों की 596 पारियों में ये कार्णामा किया है इसके बाद पुरू अश्टर लियाई बिकेट कीपर बल्ले पाज एडम गिली क्रिष्ट दुसरे नमबर पर मौजूद है मार्क बाचर सौथ अफरिका के बड़े खिलाड़ी रहे हैं वो संतार बल्ले पाज होने के साथ साथ बिकेट कीपिंग भी करते थे लेकिन साल 2012 में एक हाथसा हुआ जिसके बाद सौथ अफरिका के लिए फिर कभी नहीं खेल सकें दरसल साल 2012 में इम्रान ताहिर की गेंद बाजी विकेट कीपिंग कर रहे हैं मार्क बचर को लग गई है इस चोट के बाद ये खिलाड़ी फिर कभी मेदान में वापस नहीं हो सकें किर्गेट जगत में मेहंदर सिंग धोनी का रैंकिंग पोजिसर कितना है विकेट कीपिंग में कमेंड में जरूर लखें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंकी प्रवाचिं